नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Sarkari Gyan For You में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं upsssc की पेट परीक्षा 2022। इसमें जो चार शिफ्ट में परीक्षा हुई थी, तो इन चारों की चारों शिफ्ट में कौन-कौन से प्रश्नों पर आपत्ति होगी और किन-किन प्रश्नों पर upsssc ने गलत आंसर दिया हुआ है और किन-किन प्रश्नों पर सभी को नंबर मिलेंगे और किस शिफ्ट में कितने प्रश्नों पर दिक्कत है, तो इन सभी बातों पर आज बात करेंगे। तो देखिए, सबसे पहले बात करता हूं मैं 15 अक्टूबर की पहली शिफ्ट। भैया 15 अक्टूबर की जो पहली शिफ्ट है, इस शिफ्ट के किसी भी प्रश्न में कोई दिक्कत नहीं है। इस शिफ्ट का मैंने पूरा पेपर देखा है, पूरा पेपर का विश्लेषण किया है, तो इस शिफ्ट में कोई भी समस्या नहीं है। ठीक है दोस्तों। दोस्तों अब आते हैं 15 अक्टूबर की सेकंड शिफ्ट पर, द्वितीय पाली पर। तो देखिए इस शिफ्ट में किन-किन प्रश्नों पर दिक्कत है वो बात कर लेते हैं। दोस्तों मेरे पास ये जो है ये मास्टर उत्तर कुंजी है, मतलब ये मास्टर सेट है। तो इस शिफ्ट में किन-किन प्रश्नों पर दिक्कत है, देखिए सबसे पहला जो प्रश्न है वो है क्वेश्चन नंबर 10। दसवां क्वेश्चन ये है, भारत को ब्रिटिश नियंत्रण से मुक्त करने के लिए भारतीय राष्ट्रीय सेना का गठन किसने किया था? तो आयोग ने इसका जो आंसर दिया है वो दिया है सुभाष चंद्र बोस, जो कि बिल्कुल गलत है। दोस्तों इसका जो आंसर होगा असली वो होगा रास बिहारी बोस। ठीक है भैया, इसका आंसर होने वाला है रास बिहारी बोस। और जिस छात्र ने रास बिहारी बोस लगाया है उसको पूरा नंबर मिलेगा। ठीक है, क्योंकि upsssc को इसका जो आंसर है, ऑप्शन है, वो बदलना पड़ेगा। रास बिहारी बोस इसका सही आंसर है। आपको दिखाता हूं प्रूफ में। दोस्तों ये है इसका प्रूफ, गूगल पे आप खुद भी सर्च कर सकते हैं। देखिए द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान सन 1945 में, इसमें लिखा है, टोक्यो में रास बिहारी बोस ने भारत का अंग्रेजों के कब्जे से स्वतंत्र कराने के लिए आजाद हिंद फौज या इंडियन नेशनल आर्मी का नामक सशस्त्र सेना का गठन किया था। इस सेना के गठन में कैप्टन मोहन सिंह और रास बिहारी बोस एवं निरंजन सिंह ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। तो इसमें दोस्तों साफ-साफ लिखा है कि रास बिहारी बोस ने आईएनए यानी कि इंडियन नेशनल आर्मी का गठन किया था। ठीक है दोस्तों, तो इसका जो आंसर होगा वो होगा रास बिहारी बोस। दोस्तों आगे बात कर लेते हैं, अगला जो क्वेश्चन इसमें होगा मास्टर की में वो आपका होगा 19वां क्वेश्चन। ये क्वेश्चन है उन्नीस सौ उनहत्तर में कितने प्रमुख निजी बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था? तो इसका आंसर आयोग ने दिया है इनमें से कोई नहीं, जबकि इसका आंसर होगा 14। ठीक है, तो इसका भी आंसर upsssc को बदलना पड़ेगा। आगे बात कर लेते हैं दोस्तों, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 7, और ये क्वेश्चन है 1930 में महात्मा गांधी द्वारा सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू करने का कारण क्या था? तो इसका आंसर आयोग ने दिया है नमक कानून तोड़ने के लिए दांडी मार्च, लेकिन ये बिल्कुल गलत है। ये जो है सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू करने का कारण नहीं था। ठीक है, इसका जो आंसर दोस्तों होगा वो होगा 11 सूत्री विभाजन।
ठीक है ना, ग्यारह सूत्री विभाजन, ये इसका सही आंसर होगा। और जिसने ये मारा है ना उसको पूरा नंबर मिलेगा, ठीक है ना। नमक कानून तोड़ने के लिए दांडी मार्च शुरू किया गया था। सविनय सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू करने का जो कारण था वो ये बिल्कुल नहीं था, ठीक है ना। तो इसका आंसर आपका ग्यारह सूत्री विभाजन होगा और इसका कोई भी आंसर नहीं होगा, ठीक है ना। यूपी ट्रिपल एस सी को हुई इसका आंसर बदलना पड़ेगा। एक आपका क्वेश्चन ये हो गया, आगे बात कर लेते हैं दोस्तों। एक आपका जो प्रश्न है वो ये है 95 क्वेश्चन, ठीक है ना। ये क्वेश्चन आपको गलत दिया हुआ है, ठीक है, तो हो सकता है इसके नंबर सभी छात्रों को मिल जाएं, ठीक है ना। तो भैया जो 15 अक्टूबर की सेकंड शिफ्ट है, इस शिफ्ट में जो है चार प्रश्नों में दिक्कत है। ये हो गया आपके चार प्रश्न, ठीक है ना। और जो आपको बता रहा हूं मैं बिल्कुल यही दिक्कत है और इस शिफ्ट में कोई दिक्कत नहीं है। इन चार प्रश्नों पर आप आपत्ति कर सकते हैं, ठीक है ना। तीन प्रश्नों के आंसर तो upsssc ने गलत दिए हैं और एक क्वेश्चन ऐसा है जिसके नंबर सभी छात्रों को मिलने वाले हैं। तो ये चार प्रश्नों पर समस्या है, ठीक है दोस्तों। आगे बात कर लेते हैं दोस्तों। अब बात करते हैं 16 अक्टूबर की पहली शिफ्ट, इसमें किन किन प्रश्नों पे समस्या है। तो भैया मास्टर की मेरे पास है और सबसे पहला जिसमें क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर है आपका 9, ठीक है ना। भारत सरकार अधिनियम 1935 के प्रावधानों में ब्रिटिश सरकार के अंतिम अधिकार का एक उदाहरण कौन सा है? तो भैया ये क्वेश्चन जो है डाउट में है, ठीक है ना। इस क्वेश्चन का upsssc ने आंसर सही नहीं दिया हुआ और इसमें ऑप्शन भी सारे सही नहीं हैं, तो हो सकता है upsssc इस क्वेश्चन के नंबर सभी छात्रों को दे दे। तो ये क्वेश्चन पूरा डाउट में है। आगे बात कर लेते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 68। इसमें क्वेश्चन है वॉलीबॉल निम्नलिखित में से किस देश का राष्ट्रीय खेल है? upsssc ने आंसर दिया है इनमें से कोई नहीं, जो कि बिल्कुल गलत है। वॉलीबॉल जो है ना भाइयों, वॉलीबॉल नेपाल का राष्ट्रीय खेल है, ठीक है ना। साफ साफ आप गूगल पे सर्च कर सकते हो, नेपाल का राष्ट्रीय खेल है वॉलीबॉल। तो इसका भी आंसर upsssc को रिवाइज्ड आंसर की में बदलना पड़ेगा। आगे बात कर लेते हैं दोस्तों। अगला है क्वेश्चन नंबर जो है आपका 71। 71 क्वेश्चन आपका ये कहता है आज की पीढ़ी में मादक पदार्थों के प्रयोग की लत पड़ रही है, दिए गए कारणों में से इस लत का कौन सा कारण उचित नहीं लगता, ठीक है ना। तो इसका आंसर upsssc ने गलत दिया हुआ है, ठीक है। इसका जो आंसर आएगा upsssc को देना चाहिए माँ बाप, ठीक है ना। तो इसका आंसर जो है गलत है, ठीक है। रिवाइज आंसर की में आपको इसका आंसर बदला हुआ मिलेगा, दिक्कत वाली कोई बात नहीं है दोस्तों। आगे बात कर लेते हैं। अगला जो क्वेश्चन आपका आता है वो आपका आता है 98। 98 जो क्वेश्चन दोस्तों है वो ये है कि राज्य ए के लिए गरीबी रेखा से ऊपर आने वाले पुरुषों की लगभग जनसंख्या क्या होगी यदि राज्य ए के लिए गरीबी रेखा से ऊपर आने वाली महिलाएं 1.8 मिलियन हैं? तो ये क्वेश्चन आपको भैया गलत दिया हुआ है, ये सही क्वेश्चन नहीं है, ठीक है, बिल्कुल गलत क्वेश्चन है ये, इसके नंबर भी सबको मिलेंगे। तो भाइयों सीधी सीधी बात यह है कि upsssc ने 16 अक्टूबर की पहली शिफ्ट में चार प्रश्नों में गड़बड़ कर रखी है, यानी कि चार प्रश्नों में गड़बड़ है, तीन के तो आंसर गलत दे रखे हैं और एक जो है क्वेश्चन ही गलत है। तो चार प्रश्नों में टोटल गड़बड़ पाई गई है 16 अक्टूबर की प्रथम पाली में, ठीक है दोस्तों। आगे बात कर लेते हैं, अब बात करते हैं 16 अक्टूबर की सेकंड पाली। दोस्तों 16 अक्टूबर की सेकंड पाली की बात करें तो इसमें जो पहला क्वेश्चन है आपका वो आता है क्वेश्चन नंबर 5। डलहौजी ने भारत में ब्रिटिश साम्राज्य के लिए अवध को कब्जे में लिया था, ठीक है ना। ये क्वेश्चन भैया डाउट में है। अब upsssc इस सवाल पर क्या फैसला करता है वो तो रिवाइज्ड आंसर की आने के बाद ही पता चलेगा, लेकिन ये बात एकदम कंफर्म है कि ये सवाल डाउट का है, ठीक है। आगे चलते हैं दोस्तों, आगे आता है क्वेश्चन नंबर नाइन। नाइन है, भारत सरकार अधिनियम 1935 के अनुसार मुख्य न्यायाधीश के साथ कितने न्यायाधीशों की नियुक्ति की गई थी, ठीक है ना, मतलब मुख्य न्यायाधीश के साथ कितने न्यायाधीश की नियुक्ति की गई थी। तो इसमें कह रहा है कुल न्यायाधीश कितने थे, तो भैया जो कुल न्यायाधीश थे वो थे सेवन प्लस वन, यानी कि सात तो अन्य न्यायाधीश और एक मुख्य न्यायाधीश। तो इसका जो आंसर आएगा वो आपका आठ आएगा, ठीक है ना, जबकि upsssc ने दिया हुआ है छह, ठीक है ना, जो कि बिल्कुल गलत है, ठीक है ना। तो इसका जो आंसर होगा आपका होगा इनमें से कोई नहीं, ठीक है दोस्तों। आगे चलते हैं दोस्तों, अगला जो क्वेश्चन आता है वो आपका आता है क्वेश्चन नंबर 20। 1991 के आर्थिक सुधारों के द्वारा निम्न में से किस समस्या की ओर ध्यान दिया गया था? इसमें दोस्तों आंसर दिया हुआ है विदेशी मुद्रा भंडार में संकट, ठीक है ना, जो कि बिल्कुल गलत है। इसका जो आंसर होगा भैया वो होगा ये सभी, ठीक है ना, ये सभी इनमें से आंसर आएगा। जो ये जो है बिल्कुल गलत दिया हुआ है इन्होंने आंसर, तो रिवाइज्ड आंसर की आएगी तो इसमें ये सभी दिया होगा 100%, ठीक है। आगे चलते हैं दोस्तों, एक आपका क्वेश्चन नंबर 72 है 16 अक्टूबर की सेकंड शिफ्ट में, नेता क्यों नहीं चाहते कि लोग शिक्षित होकर अपने अधिकारों के प्रति जागरूक बने, सबसे सही तर्कयुक्त उत्तर कौन सा है? तो इसका जो आंसर आपका होगा वो होगा, अ, अधिकारों की मांग, ठीक है ना, यानी कि जो है ये जो आंसर इन्होंने दिया हुआ ये बिल्कुल गलत है, इसका भी आंसर upsssc को बदलना पड़ेगा, ठीक है दोस्तों। तो ये आपके हो गए चार प्रश्नों पर समस्या है 16 अक्टूबर की सेकंड शिफ्ट में, ठीक है दोस्तों। तो upsssc जब रिवाइज आंसर की जारी करेगा तो आपको काफी बदलाव इन तीनों शिफ्ट में देखने को मिलेंगे। जो 15 की पहली शिफ्ट है उसमें कोई समस्या नहीं है, लेकिन 15 की सेकंड, 16 की फर्स्ट और 16 की सेकंड, इन चारों शिफ्ट में आपको काफी बदलाव देखने को मिलने वाला है। तो दिक्कत वाली कोई बात नहीं है, नंबर सबके बढ़ने वाले हैं, ठीक है दोस्तों।
दोस्तों ये अपडेट हो गया यूपी ट्रिपल एस सी की पेट परीक्षा के आंसर की को लेकर और किसी भर्ती को लेकर जो भी जानकारी मुझे मिलेगी आपको सबसे पहले एकदम ऑथेंटिक जानकारी मेरे चैनल पर दे दी जाएगी। दोस्तों यही न्यूज़ थी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक कर सकते हैं और अपने काम की ऐसी और वीडियोस पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत। आपका दिन शुभ हो।